ashwagandha बड़ी अच्छी आयुर्वेदिक औषधि है, लेकिन कई डाउट्स आ जाते हैं लोगों के मन में कि भाई मैं इसकी जड़ का पाउडर खाऊं कि मैं इसके पत्ते चबाऊं, मैं खाऊंगा तो मुझे काम वासना तो नहीं बढ़ा देगा, या मैं ब्रह्मचारी हूँ मैं खा सकता हूँ इसको कि नहीं खा सकता। महिलाएं पूछती हैं कई बार, हम महिलाएं खा सकती हैं इसको कि सिर्फ पुरुषों के लिए होता है, और पानी से लें कि दूध से लें, ये कई सवाल हैं, इस पे चर्चा करूँगा। देखिए मेरे पीछे ashwagandha के पौधे हैं, बड़े अच्छे हैं, मैंने इसको यहाँ लगा रखे हैं आश्रम में। आप भी अपने घर में गमले में इसको लगा सकते हैं, बहुत ही जल्दी बीज से लग जाता है। इसके बीज अब फ़िलहाल तो मैं आपको उपलब्ध नहीं करा पाऊँगा, लेकिन आने वाले समय में मैं इसको अपनी संस्कृति बाज़ार डॉट कॉम पे इसके बीज, इसके पौधे आपको अवेलेबल करवाऊँगा, ताकि ये घर घर लगे। और अभी फ़िलहाल आप अपने आसपास की किसी नर्सरी में जाके पूछिए, मेरे ख्याल से ज़्यादातर नर्सरी वालों को अब पता चल चुका है इसका और वो रखते हैं इसको बेचने के लिए। ashwagandha, ashwagandha के पत्ते अगर खाएंगे तो वज़न घटेगा। अगर इसकी जड़ का पाउडर जो बाज़ार में आप पाउडर मिलता है, आप पूछ सकते हैं कि जो बाज़ार में पाउडर मिलता है ashwagandha चूर्ण, ये क्या होता है? ये इसकी जड़ का पाउडर होता है, रूट का। ये वज़न बढ़ाती है। एक ही चीज़ में देखो भगवान ने अलग अलग गुण दिए हुए हैं, जहाँ एक तरफ पत्ते जो हैं वो वज़न को घटाते हैं और दूसरी तरफ उसकी जड़ जो है वज़न को बढ़ाती है। ये परमात्मा की एक कुदरत है। और अगर आपको पानी से लेना है तो आप ले सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, इसकी गर्म खुश्क तासीर होती है, इसलिए ये किसी किसी को पानी से लेने से थोड़ी गर्मी दिखा सकता है ज़्यादा, इसीलिए इसको दूध से दिया जाता है कि दूध तर है, स्निग्ध है, ऑयली है, तो उसके साथ देने से फिर ये ज़्यादा हीट नहीं बनाता बॉडी में। जिनको कफ, नज़ला, जुकाम है वो पानी से ले सकते हैं, जिन जो नॉर्मल व्यक्ति जिसने ताकत के लिए लेना है वो दूध से ही ले, बाकी जिनको दूध से एलर्जी है या कफ, नज़ला, साइनस रहता है वो पानी से भी ले सकते हैं। आप पूछ सकते हैं भी आप क्यों बोल रहे हैं ये, आपको किसने कहा? आयुर्वेद के हिसाब से मैं आपको कह रहा हूँ, मैं गलत ढंग से नहीं कह रहा। और इसके अलावा आपको बता दूं कि दोनों ही हालतों में, चाहे इसके पत्ते लो या जड़ लो, दोनों ही ताकत तो बढ़ाते ही हैं दोनों ही। मतलब इसको ashwagandha ऐसे ही नहीं कहा जाता, इसको जब आप पत्ता तोड़ेंगे ऐसे ऐसे करके मसलेंगे तो उसमें से, जैसे घोड़ा, अश्व घोड़े को ही बोलते हैं ना, तो घोड़े के मूत्र से जैसी स्मेल आती है या उसके मल से, मूत्र से उसके आसपास रहने से जैसी स्मेल आती है, वैसी ही गंध इसके जो पत्तों से आती है। और ताज़ी जड़ निकालोगे तो उसका रस पिया जा सकता है। सुखा करके अगर जड़ को धो लें, फिर धूप में सुखा लें, फिर वो उसका पाउडर चूर्ण कर लें, वो यूज़ करें तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी इफ़ेक्टिव है। काफ़ी समय तक उसको स्टोर करके भी रखा जा सकता है। पानी से, दूध से मैंने बता दिया। महिलाएं ले सकती हैं कि नहीं? महिलाएं भी इसको ले सकती हैं, लेकिन ध्यान रहे महिलाओं के लिए इससे भी बढ़िया जो है शतावरी है, मैं उस पर भी आपको जानकारी दूंगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि ashwagandha लेना नहीं चाहिए, ashwagandha भी उनके लिए अच्छा है। तो क्या करते हैं फिर, ashwagandha और शतावर को मिला के दे देते हैं, साथ में थोड़ी उसमें जितनी ashwagandha उतनी शतावर, और दोनों के तोल के बराबर मिश्री डाल देते हैं। और इसको मिश्री डाल लेने से ashwagandha में ये ashwagandha तल्ख स्वभाव नहीं दिखाता अपना, मतलब फिर ये नरम रहता है, ये सॉफ्ट बिहेव करता है बॉडी के साथ, ये कारण है। और अगर और ज़्यादा सॉफ्ट बिहेव कराना हो इसको कि ये गर्मी ना कर जाए, इससे होंठ ना फट जाए, तो फिर इसमें दूध में घी डाल लो, जिस दूध के साथ आप इसको ले रहे हो, ये है तरीका। और अगर वज़न घटाना है तो इसके दो पत्ते सुबह, दो पत्ते शाम को चबा के खा लो खाली पेट, ऊपर से गर्म पानी पी लो। सात आठ दिन खाओ पत्ते, सात आठ दिन बंद, सात आठ दिन खाओ, सात आठ दिन बंद, लगातार नहीं लेने होते, तो उससे फिर वो वज़न टूटता है। मैं आंवला, एलोवेरा, गेहूं का ज्वारा, इस तरह के जो जूसेस होते हैं जिसमें हम गिलोय डलवा के देते हैं, बस उसी में बोलता हूँ कि ashwagandha के पत्ते कूट के डाल लो या इसको चबा के ऊपर से वो जूस पी लो, तो उससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। एक भाई ने मुझे एक समय पहले मैसेज भी किया था, कमेंट किया था कि मैंने ashwagandha के पत्ते आपके कहने पे लिए और मुझे इससे अपनी उसकी जो इनफर्टिलिटी की समस्या थी, मोटा भी था, तो अब मोटा व्यक्ति का सोचता है कि मैं कोई ताकत की दवाई खाऊंगा, कोई ashwagandha, कोई सफ़ेद मूसली, तो मेरा प्रॉब्लम तो वो उससे शायद हल हो जाए, लेकिन वेट और बढ़ा देते हैं ashwagandha की जड़, तो क्या करें। उसने पत्ते खाए, चबाए और पत्ते, तो उसने मुझे कहा कि मेरी इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम ठीक हुई है, स्पर्म काउंट बढ़ा है मेरा, भीतर से मैं ताकत महसूस कर रहा हूँ, ऐसा उसने मुझे बताया। और ऐसा कई बताते रहते हैं आकर के। तो मैं आपको ये इसलिए उनका अनुभव शेयर कर रहा हूँ ताकि एक मन में एक औषधि के प्रति, एक जड़ी बूटी के प्रति पिक्चर बन जाती है मन में, जब हम किसी का कोई लाइव एक्सपीरियंस सुनते हैं और ध्यान से अगर लिमिट में अगर इसको प्रयोग करते हैं तो कोई हर्ज नहीं है। ashwagandha वैसे भी ब्रेन के लिए बड़ा अच्छा है, एंटी डिप्रेसेंट है, डिप्रेशन को कम करता है। कभी कभार वैसे ही किसी को दूध से दे दो तो दिमाग पे बोझ, तनाव कम हो जाता है और शरीर रिचार्ज हो जाता है। जैसे ज़्यादा काम कर लिया किसी दिन, दिमागी या शारीरिक, उस दिन टायर्ड फील कर रहा है कोई, तो उस वक्त भी ले सकता है। और प्रेगनेंसी में लिया जा सकता है कि नहीं? नहीं, गर्म चीज़ है ये ये यूट्रस को कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, पीरियड ला सकता है, तो इसलिए नहीं दिया जाता प्रेगनेंसी में। हाँ, जिनको पीरियड्स नहीं आते जिन महिलाओं को, उनको तो ज़रूर दो। जिनको ज़्यादा आ जाते हैं, गर्म शरीर का तस्वीर है महिलाओं का, उनको फिर ये ना दो। बाकी ब्रह्मचारी पूछ रहे थे कि हम खाएं कि ना खाएं, देखो खाने में कोई हर्ज नहीं है। इस औषधियों में कहीं नहीं लिखा हुआ कि ये आपके अंदर काम वासना बढ़ा देगा, ये तो यही लिखा है कि ये रसायन है, और रसायन के लिए ये नहीं कहा जाता कि रसायन ग्रस्त ही ले सकते हैं, रसायन तो सन्यासी भी ले सकता है। लेकिन ये अपने ऊपर डिपेंड करता है कि आपके अंदर जब एनर्जी आती है इसको लेने से तो आप उसको प्रोडक्टिविटी में लगाएं। अगर आप आलसी बैठे रहेंगे, अगर आप शरीर से व्यायाम नहीं करेंगे, तो इसकी ऊर्जा जो शरीर में उठेगी गर्मी की फॉर्म में, आप पसीना नहीं निकालेंगे व्यायाम करके, आप बस बैठ के ही सारा दिन काम करेंगे, तो होगा ये कि फिर इसका जो जोश होगा वो आपको फिर आपका दिमाग डाइवर्ट कर सकता है, क्योंकि फिर लोग गलत तरफ अपनी तरफ अपनी ऊर्जा को खर्च करते हैं। इसको भी मक्खन के साथ लिया जा सकता है, मलाई के साथ लिया जा सकता है, घी शक्कर के साथ लिया जा सकता है। अगर कोई गर्मी करे ज़्यादा ही किसी को, तो इसका ashwagandha अवलेह आता है, अश्वगंधा आदि अवलेह है, वो गर्मी बिल्कुल नहीं करता। इसी से बना एक ashwagandha रिष्ट आता है। कोई पूछ सकता है कि ये मेरे को पचता नहीं है, गर्म करता है या कुछ करता है, तो फिर ashwagandha रिष्ट है, तो ashwagandha रिष्ट थोड़ा इससे लाइट होता है। ये थी काफ़ी चीज़ें जो ashwagandha के बारे में मैंने बताई। आने वाले समय में मैं और ज़्यादा डिटेल में जानकारियाँ दूंगा इसके ऊपर, क्योंकि मुझे अभी एक वीडियो बना करके खुद को ही सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ। मुझे पता है ये काफ़ी नुस्खे हैं इसके ashwagandha के, ऐसे कर लो ये आंखों के लिए काम आ जाएगा, ऐसे कर लो तो इसके लिए काम आ जाएगा, तो ये भी मैं सारे आपको बताऊँगा। आपको ये मेरे कार्यक्रम कैसे लगा या कैसे लगते हैं मेरे कार्यक्रम, ज़रूर बताइए मुझे नीचे। मैं आपके मिले सुझावों से ही आगे अपने कार्यक्रमों को और ज़्यादा बेहतर बनाने की कोशिश करूँगा, और दूसरों को भी इस कार्यक्रम से जोड़िए, ताकि एक शराबी दस शराबी तैयार कर लेता है, और आप एक जो लोग हैं जिनको अच्छे शौक़ है ऐसी चीज़ें सुनने का, आप सुन रहे हैं, तो आपको और दूसरों को भी ये लगाना चाहिए शौक़, ताकि हम सब एक अवेयरनेस फैले दुनिया में। हम नशों की तरफ ना भागें, हम गलत चीज़ों की तरफ ना भागें, हम अपने आप को एक अच्छी लाइफ जिएँ। नमस्कार।